समाधान समाधान समाधान।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। एक बार पुनः आप सभी का स्वागत है समाधान कार्यक्रम में। मित्रों, ये एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें हम विभिन्न समस्याओं की चर्चा करते हैं, उन समस्याओं के विभिन्न पहलुओं पर चर्चा करते हुए उसके समाधान तक पहुंचने का प्रयास करते हैं। एक पहलू जिसे हम सब शायद भूलते जा रहे थे, वो पहलू था आध्यात्मिक पहलू, और इस कार्यक्रम में विशेष रूप से हम उस आध्यात्मिक पहलू को इस कार्यक्रम में जोड़कर चल रहे हैं। पिछले कई एपिसोड में हम सब ने चर्चा की विद्यार्थियों की विभिन्न समस्याओं पर और उनके समाधान तक पहुंचने का प्रयास किया। बहुत अच्छी प्रतिक्रिया, बहुत अच्छा रिस्पांस विद्यार्थियों की तरफ से हमें प्राप्त हुआ है और इसके लिए आप सबका हम धन्यवाद अदा करते हैं कि आपने इतना सुंदर रिस्पांस दिया। अब आज से हम शुरू करने जा रहे हैं युवाओं की समस्याओं को। युवा वर्ग जो हमारे देश की बहुत बड़ी संपत्ति है। युवा वर्ग यदि अपनी शक्तियों का सही इस्तेमाल करे तो निश्चित रूप से कोई भी राष्ट्र बहुत ही संपन्न, बहुत ही श्रेष्ठ और बहुत ही महान बन सकता है। इसमें कोई भी दो राय नहीं है, दो मत नहीं है। यदि हम संसार की विभिन्न क्रांतियों की ओर देखें तो सभी क्रांतियों का मूल युवा ही रहा है, उसका आधार रहा है। युवाओं के बिना कोई भी परिवर्तन अब तक संभव नहीं हुआ है। तो क्यों ना युवा वर्ग जो आज विभिन्न समस्याओं से जूझ रहा है, हमने सोचा उनकी समस्याओं का निदान करते हुए एक सुंदर समाधान तक उन्हें लेकर के चलें। इसीलिए हम इस सुंदर कार्यक्रम में अब युवाओं की समस्याओं पर चर्चा कर रहे हैं और हमेशा की तरह हमें समस्या से समाधान की ओर ले चलने के लिए, हमें अंधकार से प्रकाश की ओर ले चलने के लिए हमारे साथ हैं आदरणीय Rajyogi Brahma कुमार Surya भाई जी। आइए हम सब मिलकर उनका स्वागत करते हैं। भ्राता जी, आपका बहुत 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 स्वागत है।
Thank you.
भ्राता जी, युवाओं का देश है भारत और विभिन्न प्रकार से हम देखते हैं कि युवा वर्ग हर क्षेत्र में आज आगे बढ़ रहा है, आगे आ रहा है और जो विकास हम देख रहे हैं, समाज की जो स्थिति देख रहे हैं, बहुत बड़ा योगदान युवाओं का उसमें है। लेकिन एक विशेष चीज़ देखने में आती है यदि हम देखें युवाओं को तो, कि अधिकांश युवा अपने जीवन में लक्ष्य नहीं बना पाते, लक्ष्य का निर्धारण नहीं कर पाते। वो ये समझ नहीं पाते कि मैं अपने जीवन को किस दिशा में ले जाऊं, इधर ले जाऊं, इधर ले जाऊं, कहाँ ले जाऊं। संभव है कि उन्हें मार्गदर्शन भी प्राप्त नहीं होता। तो आज हम विशेष करके चर्चा करेंगे कि लक्ष्य कितना इंपॉर्टेंट है।
Very good.
भ्राता जी, मैं ये जानना चाहूंगा कि क्या सचमुच, अ, लक्ष्य बनाना, अ, जरूरी है या बिना लक्ष्य के भी किसी का जीवन चल सकता है?
देखिए, जैसा आपने कहा ये सत्य है कि युवक हमारे देश की शान हैं, हमें उन पर गर्व है।
जी।
उनमें से ही कई युवक महान वैज्ञानिक बनकर संसार को कुछ अद्भुत चीज़ देंगे।
जी।
इनमें से ही कुछ महान युवक बड़े-बड़े इंजीनियर्स बनकर कुछ नई चीज़ें पैदा करेंगे, क्रिएट करेंगे।
हम्म, हम्म।
इनमें से ही कुछ बहुत ही श्रेष्ठ तरह के नेता बन सकते हैं आगे चलकर, और अभिनेता भी।
बिल्कुल। जी।
तो वास्तव में युवा काल मनुष्य का एक बहुत सुंदर काल होता है, जिसमें वो अपने भावी जीवन का निर्माण करता है।
हम्म, हम्म।
और जैसा आपने कहा, लक्ष्य का सचमुच बहुत महत्व है। लक्ष्य विहीन जीवन तो वैसे ही है जैसे पहले समय में बिना ब्रेक के साइकिल, और आजकल कह दें बिना ब्रेक के बहुत सारी गाड़ियाँ जो ढलान पे चल रही हो और ब्रेक ना हो तो एक्सीडेंट भी होगा, गाड़ियाँ भी टूटेंगी, खुद को भी चोट लगेगी।
जी। बिना ब्रेक के गाड़ी। <chuckles> जी। बिल्कुल। हुँ। हुँ, हुँ।
इसलिए लक्ष्य युक्त जीवन जीना, इससे ही हमारा समय, हमारी एनर्जी, हमारी मन, हमारी बुद्धि, धन सब सफल होता है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
अगर जीवन का कोई लक्ष्य ही ना हो और हम चलते जा रहे हों, हमें ये पता ना हो कि किधर जाना है, तो हमारा चलना हमें थकाएगा भी और मंजिल पर हम कभी नहीं पहुँच पाएँगे।
हुँ, हुँ। जी। हुँ। पहुँच नहीं पाएँगे। ये तो ऐसा हो जाएगा भ्राता जी जैसे अ, सागर में कोई कश्ती हो और उसके नाविक को ये पता ही ना हो कि उसे किस दिशा में जाना है या फिर
हाँ, फिर उसे तूफान जिधर चाहे ले जाएँ, लहरें अपनी चपेट में लेकर चाहे उसे नष्ट भी कर दें, और चाहे उस जहाँ उसे पहुँचना चाहिए था उसकी बिल्कुल विपरीत दिशा में उसको ले जाकर उसके जीवन में हताशा, निराशा पूरी तरह से भर दें।
ले जाएँगे। जी। जी। जी, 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 जी। भ्राता जी कई बार सपने और लक्ष्य दोनों में अंतर करना थोड़ा-सा कठिन हो जाता है युवाओं के लिए।
हाँ।
बहुत बार सपने तो प्रायः सभी देखते हैं, सभी युवा देखते हैं कि मैं ये करूँगा, ये करूँगा, ये बनूँगा, मेरे जीवन में ये होना चाहिए आदि, आदि इत्यादि। हर एक सचिन तेंदुलकर बनना चाहता है, हर एक धोनी जैसा बनना चाहता है, हर एक जो हमारे स्टार हैं, चाहे वो शाहरुख खान है, अमिताभ बच्चन है, उन जैसा बनना चाहता है, लेकिन उन्होंने ऐसा बनने के लिए कितनी मेहनत और परिश्रम की, शायद इसके पीछे वो नहीं देखना चाहता।
हाँ, इसके पीछे एक्चुअली ड्रीम्स के साथ साथ लक्ष्य भी था उनके सामने, और यही कि ड्रीम तो हर व्यक्ति बहुत अच्छे अच्छे देखता है, और विशेषकर युवक, उनके मनपसंद जो भी एक्टर हो या खिलाड़ी हो या कोई वैज्ञानिक हो या नेता हो, वो वैसा बनने के स्वप्न तो वो हमेशा ही देखते रहते हैं।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ। जी। हुँ, हुँ। देखता है।
लेकिन लक्ष्य के साथ एक और चीज भी जुड़ी होती है, एक सुंदर प्लानिंग, वैसी मेंटलिटी बनाकर चलना वैसी ही बुद्धि को लेकर चलना, वैसे ही संसाधन जुटाना।
जी। हुँ, हुँ।
इसलिए लक्ष्य कहीं बेहतर है स्वप्नों से। लेकिन पहले मनुष्य ड्रीम अवश्य देखेगा, लेकिन ड्रीम को यदि वो अपने सुंदर लक्ष्य में बदल ले तो ये लक्ष्य उसे वहीं ले जाएगा जहां वो जाना चाहता है।
देख तो अवश्य। हम्म, हम्म। मतलब केवल सपने ना देखता रहे, जैसे हमारे यहाँ कई बार कहते हैं कि दिवा स्वप्न, कि तुम तो दिन दहाड़े सपने देख रहे हो और कर कुछ नहीं रहे हो।
हाँ। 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 हाँ।
और किसी ने बहुत अच्छा कहा है कि जो व्यक्ति सपने देखता है वो सो नहीं पाता, क्योंकि वो अपने सपने को पूरा करने में लग जाता है। तो केवल सपने ना देखें, लेकिन लक्ष्य बनाएं, अर्थात कुछ ठोस उसके पीछे प्लानिंग अवश्य उनकी होनी चाहिए।
हाँ।
ये बात हम
इसमें ये बात हम पहले से ही शुरू कर देते हैं कि जब मनुष्य एक लक्ष्य बनाता है सुंदर, और वो लक्ष्य भी बहुत दृढ़ता के साथ बनाए, सुन सुन कर नहीं, ये नहीं उसने कहा तो ये लक्ष्य बना लिया, कल उसने दूसरा कह दिया तो लक्ष्य बदल दिया।
जी। जी। हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म।
अगर एक निश्चित लक्ष्य मनुष्य बना ले, चाहे वो एक साल के लिए बनाए या पांच साल के लिए बनाए या पूरे जीवन के लिए बनाए, वैसे छोटे-छोटे लक्ष्य बनाना अति उत्तम होता है।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
तो क्या होगा कि ब्रेन की समस्त शक्तियां, बल्कि अगर वो स्पिरिचुअल भी है तो ब्रह्मांड की समस्त शक्तियां उसको मदद करने लगेंगी उस लक्ष्य तक पहुंचाने के लिए।
हम्म, हम्म। जी।
मान लो उसके पास पैसा नहीं है तो ये सब शक्तियां पैसा जुटाने लगेंगी।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मान लो उसके कोई साथी नहीं है तो उसको साथी तैयार कराने लगेंगी।
जी।
जैसी अपॉर्चुनिटी उसे चाहिए, जैसे खुले द्वार उसे चाहिए उस लक्ष्य तक पहुंचने के लिए, ये ब्रह्मांड की समस्त शक्तियां वो द्वार खोलने लगेंगी।
जी। हम्म, हम्म। जी।
इसलिए लक्ष्य का दृढ़तापूर्वक निर्धारण करना परम आवश्यक है।
जी, जैसे किसी महापुरुष ने कहा भी है भ्राता जी कि जितना हम सोचते हैं पाने का या जो हमारा लक्ष्य होता है उतना ही हमें मिलता है। यदि हमने छोटा सोचा होगा तो हमें छोटा ही मिलेगा, और यदि हम बड़ा सोचेंगे कि हाँ ये मेरा लक्ष्य है तो हमें वो मिलेगा। और किसी ने ये भी बहुत खूब कहा है कि अपना लक्ष्य हमेशा सितारों पे चढ़ना बनाओ, ताकि वहां तक नहीं भी पहुंच पाए तो कम से कम चांद तक तो पहुंच ही जाओ।
लक्ष्य हमारा बहुत ऊंचा हो, लेकिन जैसा मैं कह रहा हूं कि कई युवक लक्ष्य बना लेते हैं और सोचते हैं जो प्राचीन काल में लोगों ने कहा है, फिलोसोफर्स ने कहा, चिंतकों ने कहा है, वो तो कुछ हो नहीं रहा।
जी, जी। हम्म। हम्म।
तो इसमें कहीं ना कहीं उस लक्ष्य को निर्धारण करने में, उ-, उस तक पहुंचने में जो मनुष्य को दृढ़ता होनी चाहिए, उसमें वो मनुष्य कमी रख देता है।
हम्म। जी। जी।
देखिए दोनों तीनों चीजें हैं, लक्ष्य निर्धारित करना, वो भी दृढ़ता के साथ, एक ही लक्ष्य।
हम्म, हम्म। जी।
दूसरी चीज है उसकी सुंदर प्लानिंग बनाना, और तीसरी इंपॉर्टेंट चीज है उस प्लानिंग को फॉलो करना, यानी हार्ड वर्क करना।
हम्म।
उस लक्ष्य तक पहुँचने के लिए।
बहुत सुंदर, मतलब यदि स्वप्न और लक्ष्य को हम यदि थोड़ा-सा इनमें भेद करना चाहें तो यही होगा कि स्वप्न के साथ कोई भी प्लानिंग नहीं होती, हार्ड वर्क नहीं होता, डेडिकेशन नहीं है। लेकिन यदि हमने लक्ष्य बनाया है तो ये सभी चीज़ें उसमें शामिल होंगी, डिसिप्लिन भी होगा, डेडिकेशन भी होगा और डिटर्मिनेशन भी होगा और साथ ही एक डेडलाइन भी वो बनाएँगे कि हमें इस समय तक अपने लक्ष्य को हासिल कर लेना है।
इस समय तक।
केपीएम कल्चर जो ज़्यादातर भ्राता जी आजकल चला आ रहा है कि खाओ, पियो, मौज करो, बाकी कल कौन देखता है और कल क्या होगा वो देखा जाएगा वाली बात है। गीत भी है कि देख सोचना क्या जो भी होगा देखा जाएगा। तो यदि इस सिद्धांत पे चलते हैं तो कहीं न कहीं भविष्य में थोड़ी उदासी, निराशा या फिर
हाँ, केपीएम में यह है खाओ पियो तक तो ठीक है, लेकिन जो मौज है वो थोड़े दिन रहती है।
जी। हुँ। हुँ, हुँ।
कई खाने पीने वाले लोग बिस्तरों पे पड़े हैं, कई हॉस्पिटल्स में पड़े हैं और कईयों की मौज पूरी तरह नष्ट हो गई है जब उनके मन को निगेटिविटी ने घेर लिया है।
जी। जी।
इसलिए इसका एक यथार्थ अर्थ हमें ले लेना चाहिए और निश्चित रूप से कठिन परिश्रम करने के लिए तैयार रहना चाहिए।
हुँ, हुँ, हुँ। जी।
इस संसार में हम कुछ ऐसे लोगों को भी देखते हैं जिनको थोड़ी परिश्रम से ज़्यादा सफलता मिलती है।
जी। हुँ, हुँ।
कुछ ऐसे भी दिखाई देते हैं जो भाग्य के धनी होते हैं और बिल्कुल टच करेंगे और सोना प्राप्त हो जाएगा, लेकिन बहुत लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने मेहनत से अपने महान लक्ष्य को, चरम लक्ष्य को पाया होता है।
जी। जी।
तो न हम भाग्य के भरोसे रहें और न हम ये इंतजार करें कि थोड़ी मेहनत से हमें बहुत कुछ मिल जाएगा।
हुँ, हुँ। जी।
हम दृढ़तापूर्वक बिल्कुल ईमानदारी से अपने लक्ष्य को सामने रखते मेहनत करें तो निश्चित रूप से भाग्य भी हमारा साथ देगा और हम मंजिल पर अवश्य पहुंचेंगे।
जी। हुँ, हुँ। कई लोग भ्राता जी कन्फ्यूज़ रहते हैं कि आखिर लक्ष्य का निर्धारण किया कब जाए। जैसे कि कुछ सोचते हैं कि भई हम इस समय तक बना लें, इस समय तक बना लें और जैसे बात हमारी चल रही है कि युवा काल ज़्यादातर ये सोचते हैं कि ये तो समय है खेलने का, कूदने का, नाचने का, गाने का, बाद में देखा जाएगा। तो आपके हिसाब से क्या लगता है कि कब अपने जीवन का एक लक्ष्य निर्धारित कर लेना चाहिए ताकि हमारी पूरी शक्तियाँ उसे प्राप्त करने में लग जाएँ?
हाँ देखिए, बात ये थोड़ी कॉम्प्लिकेटेड भी है, क्योंकि जब बच्चे छोटे हैं, हम तो ये कहेंगे कि दसवीं तक पहुँचते पहुँचते उनके सामने एक सुंदर लक्ष्य होना चाहिए, परंतु जैसा हम अपने संपूर्ण समाज की व्यवस्था देखते हैं उसमें कई बातें देखने में आ रही हैं।
जी। हुँ, हुँ। जी।
कुछ बच्चे गाँव से आते हैं जिनके माँ बाप पढ़े लिखे नहीं होते, जिनका जो आसपास का परिवेश है उसमें उन्हें कोई ये बताने वाला नहीं होता कि तुम्हारा लक्ष्य कैसा होना चाहिए।
जी। हुँ, हुँ।
वो ग्यारहवीं में गए, उनके साथी जो सब्जेक्ट ले रहे हैं उन्होंने भी वही ले लिया, भले ही वो आगे चल के सोचते रहें अरे तुम्हें तो इंजीनियर बनना था, तुमने कॉमर्स ले ली।
हुँ, हुँ। वो भी ले लेते हैं। जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ।
कोई फिर ऐसा करते हैं साइंस सब्जेक्ट ले लेते हैं, फिर देखते हैं कि कॉमर्स वालों का स्कोप बहुत अच्छा है, उन्हें अच्छी अच्छी नौकरियां मिल रही हैं, तो वो फिर पछताते रहते हैं, इसलिए हाँ चेंज करते रहते हैं।
हुँ। जी। और चेंज करते हैं कई बार सब्जेक्ट। जी।
इसलिए एक तो ये चीज़ देखने में आती है कि जहाँ पढ़े लिखे माँ बाप हैं, और परिवेश ऐसा है जो पहले से ही लक्ष्य के बारे में बच्चों को जानकारी देते हैं, ये भी है।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
लेकिन इसमें एक बात कभी-कभी ये कंट्रोडिक्शन कंट्रडिक्शन हो जाता है कि माँ-बाप अपने बच्चों को कुछ बनाना चाहते हैं और बच्चों की रुचि कुछ और बनने की होती है।
जी। हुँ। बिल्कुल।
यहाँ जो कंट्रोडिक्शन होता है, एक विरोधाभास हो जाता है।
हुँ, हुँ।
अब मान लो बच्चे माँ-बाप के आज्ञा अनुसार वो अपने माँ-बाप को खुश करना चाहते हैं कि भाई माँ-बाप पैसा खर्च कर रहे हैं, वो हमसे बहुत प्यार करते हैं, तो उनकी इच्छा है मेरा ये लड़का डॉक्टर ही बने और वो बिल्कुल उसके लिए जोर लगा रहे हैं।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
लेकिन बच्चे की रुचि कुछ और है।
जी।
अब वो और सब्जेक्ट लेना चाहता है, मान लो वो सीए बनना चाहता है, मान लो वो एक बहुत अच्छा स्पोर्ट्समैन बनना चाहता है, तो यहाँ भी एक संघर्ष होता है लक्ष्य के निर्धारण में।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। तो ज़्यादातर ऐसी स्थिति में क्या करें भ्राता जी? और मैं समझता हूँ आम तौर पे 10 में से यदि 8 परिवार को देखा जाए तो ये सिचुएशन तो आती ही होगी कि पेरेंट्स जो जो उनकी इच्छा रही हो और वो ना कर पाए हों, तो वो चाहते हैं कि उनके बच्चे वो पूरा करें।
पूरा।
लेकिन बच्चों की इच्छा, रुचि, योग्यता इन सब चीज़ों को वो शायद नहीं देख पाते या समझ पाते, तो क्या किया जाए वैसे?
हाँ, और भी हाँ, दूसरी तरफ से भी होता है कि मान लो बच्चा डॉक्टर बनना चाहता है, उसने देखा है डॉक्टरों की बहुत कमाई है, डॉक्टरों का बड़ा मान है, या डॉक्टर दूसरों को सुख भी बहुत दे रहे हैं, उसकी इच्छा है मैं भी दूसरों की पीड़ा समाप्त करके सबको सुख दूं, समाज में मेरा नाम भी हो, वो अपनी ये इच्छा रखता है, ये लक्ष्य बनाना चाहता है।
जी। हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। जी। हुँ, हुँ। जी। हाँ। जी।
लेकिन माँ बाप आर्थिक दृष्टि से उतने सक्षम नहीं हैं।
हुँ, हुँ।
अभी आजकल मेडिकल के लिए बहुत पैसा चाहिए, पहले डोनेशन ही 25-25 लाख चाहिए।
बिल्कुल। जी।
अब वो ये भी सोचता है कि क्या मैं अपने बच्चों, अपने माँ बाप को गरीबी में छोड़कर डॉक्टर बन जाऊं, या मैं आयुर्वेद की ओर चला जाऊं, डॉक्टरी बनना है तो होम्योपैथी ले लूं।
हुँ। जी।
अब यहाँ भी उसके मन में एक संघर्ष रहता है।
हुँ, हुँ।
आखिर इस सब में एक मिलन, एक हारमोनी लानी ही पड़ेगी। और उसका तरीका ये है कि दोनों मिल बैठकर इस पे चर्चा करें, जहां माँ बाप को भी कठिनाई ना हो आर्थिक दृष्टि से, और जो माँ बाप की इच्छाएं हैं वो बच्चों पे थोपी भी ना जाएं, और बच्चों के जो स्वतंत्र विचार हैं, जो उनकी रुचि है, जो कुछ वो बनना चाहते हैं, उसका भी कहीं ना कहीं दमन न हो और वो एक स्वतंत्र परिवेश प्राप्त कर सकें।
बिल्कुल। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी।
तो दोनों को आपस में बैठकर इस पे चर्चा करनी चाहिए।
बिल्कुल। ये बहुत अ, सुंदर बात भ्राता जी आपने कही। जब तक ये जो एक गैप है वो दूर नहीं होगा तो वो बच्चा भी परेशान होता रहता है और पेरेंट्स भी कहीं न कहीं परेशान होते रहते हैं। और यदि ये हो तो एक सुंदर लक्ष्य और वैसे भी लक्ष्य का निर्धारण यदि बच्चे करते हैं तो अपने पेरेंट्स के साथ बैठ कर के ज़रूर इस विषय को चर्चा करनी चाहिए कि किस प्रकार से मैं आगे बढ़ सकता हूँ या क्या-क्या मेरे लिए स्कोप हो सकता है। तो एक बहुत अच्छी बात होगी। भ्राता जी एक चीज़ इसके साथ मैं पूछना चाहता था आपसे, कई बार ये होता है कि अ, युवा वर्ग या पेरेंट्स अपने बच्चों के लिए एक लक्ष्य तो निर्धारित कर देते हैं, लेकिन जैसे ही अ, लक्ष्य के पथ पे चलने की बात आती है तो बहुत सारी समस्याएँ आनी शुरू हो जाती हैं। तो ये भी एक कारण बन जाता है कि बार-बार व्यक्ति लक्ष्य बनाने से भय खाने लगता है कि मैं लक्ष्य बनाता हूँ और मुझे वो प्राप्त नहीं होता है। ऐसे में क्या हो?
इसलिए मैंने कहा कि बच्चे की रुचि का ध्यान रखना परम आवश्यक है।
जी।
मान लो वो कॉमर्स में बहुत होशियार है, उसकी रुचि उधर जा रही है, और मान लो माँ बाप उसे एक अच्छा इंजीनियर बनाना चाहते हैं, उसके और लोग भी बहुत इंजीनियर हैं और पहले से उन्होंने भी ड्रीम्स देखे हैं कि हम अपने बच्चे को इंजीनियर बनाएँगे, लेकिन बच्चा बहुत रुचि ले रहा है कॉमर्स के सब्जेक्ट में, तो यहाँ माँ बाप को इस समझदारी का परिचय देना चाहिए कि वो फील्ड भी बहुत सुंदर है।
हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। इंजीनियर बनाएँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब क्योंकि जीवन बच्चे का है, माँ बाप का नहीं।
जी।
जो लक्ष्य बनाएगा बच्चा उसका बुरा इफेक्ट या अच्छा इफेक्ट उसके भावी जीवन पर आने वाला है।
बिल्कुल।
इसलिए बच्चे की हर क्षमता को समझते हुए, उसकी रुचि को समझते हुए उसकी चॉइस को प्रथम स्थान देना चाहिए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। लेकिन लक्ष्य की जहाँ तक बात आती है, युवा वर्ग को यदि हम लेते हैं तो, तो अ, केवल यही तो एक लक्ष्य नहीं है कि हमें पढ़ाई ही पढ़नी है या पढ़ाई में ही एक लक्ष्य बनाना है। इसके इतर या इसके अलावा क्या ध्येय पूरे जीवन के लिए होना चाहिए ताकि उनका सर्वांगीण विकास हो?
बिल्कुल, ये बहुत सुंदर बात है और ये हमारे समाज को और हमारे युवकों को, बच्चों को बहुत अच्छी तरह जाननी चाहिए और इसको मतलब इसकी अवेयरनेस होनी चाहिए, इसको इग्नोर नहीं करना चाहिए।
जी। जी।
क्योंकि हम देखते हैं बहुत बच्चे अच्छे डॉक्टर बन गए, लेकिन थोड़े दिनों में टेंशन रहने लगी और वो अपने मेडिकल प्रोफेशन को एंजॉय नहीं कर पाए।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
हमारे सामने ऐसे बच्चे आते हैं कि इंजीनियर बन गए, बहुत हाई परसेंटेज उनकी आ गई, फिर डीआरडीओ में साइंटिस्ट वो बन गए, लेकिन अपने साथियों के साथ कोप अप नहीं कर पा रहे हैं, मिलन हो ही नहीं रहा है, तो टेंशन में रहने लगे हैं।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी।
और भी कईयों के साथ ऐसा हुआ है कि अभी आयु तीस साल की हुई है और रोगी रहने लगे हैं, उनको इस चीज़ का पता ही नहीं है।
जी। हुँ, हुँ।
कईयों को कदम कदम पर जब असफलता होने लगी, वहाँ कंपटीशन का एक युग आ गया उनके सामने, उनके बीस साथी हैं, बहुत ज़बरदस्त कंपटीशन उनके सामने है।
हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ।
अच्छा, उनके बॉस जो हैं उनकी ओर से कहीं अच्छा कहीं बुरा व्यवहार होने लगा, लोग कह देते हैं हमारे बॉस हमें टॉर्चर कर रहे हैं।
जी। हुँ, हुँ।
इन सबको फेस करने के लिए, इन सब में जीवन को एंजॉय करने के लिए, जैसा आपने कहा एजुकेशनल जो हमारा डेस्टिनेशन है, एम ऑब्जेक्ट है, उसके साथ साथ मनुष्य को हेल्थ का ध्यान रखना, उसकी एक जनरल Knowledge रखना, उसके बारे में केयर रखना पहले से ही, ये भी बहुत आवश्यक है।
जी। हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
सोशल लाइफ जिसमें उसको रहना है आगे चलकर, उसे लोगों के संपर्क में आना है, उसके बहुत सारे रिलेटिव्स होंगे, उनको भी उन्हें प्रसन्न रखना है, उन पर भी उसकी एक बहुत अच्छी छाप हो।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
इसके साथ साथ जिसकी आजकल बहुत आवश्यकता महसूस हो रही है, Spirituality, उसको ये भी पता होना चाहिए तू है कौन, कहाँ से इस संसार में आया है, आखिर तेरी इनर पावर कैसे बढ़ेंगी।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो ये सर्वांगीण विकास के लिए health wise, social wise, Spirituality के तौर पर मन का विकास, बुद्धि का विकास और एक श्रेष्ठ व्यवहार सीखना, व्यवहारिक होना।
जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ।
कई लोग बहुत अच्छे साइंटिस्ट बन गए लेकिन व्यवहारिक बिल्कुल नहीं है, वो जानते ही नहीं अपने फ्रेंड से हमें कैसा व्यवहार करना चाहिए।
जी। मतलब ये हम अ, समझें कि लक्ष्य केवल एजुकेशन के फ़ील्ड की बात नहीं है कि आपको केवल एक चूज़ करना है कि आपको डॉक्टर या इंजीनियर बनना है, बल्कि लक्ष्य ये होना चाहिए कि मुझे एक संपूर्ण मानव बनना है, मुझे सर्वांगीण विकास अपना करना है, चाहे वो अ, मेंटल फ़ील्ड हो, चाहे स्पिरिचुअल फ़ील्ड हो, सोशल फ़ील्ड हो या फिर अन्य क्षेत्र हो, तो सर्वांगीण विकास को इसमें हम लक्ष्य के रूप में शामिल करें।
बिल्कुल ये बिल्कुल इसी की महती आवश्यकता है।
जी।
कई बार मनुष्य केवल धन कमाने को अपना लक्ष्य बना लेता है, धन के पीछे वो कोई गलत काम करने लगता है और उससे दूसरी ओर उसका कैरियर नष्ट ही होने के कगार पर पहुँच जाता है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
तो सर्वांगीण विकास, सर्वांगीण बौद्धिक विकास, सर्वांगीण अवेयरनेस, उसकी Knowledge रखना, ये संपूर्ण उन्नति के लिए, जीवन को एंजॉय करने के लिए बहुत आवश्यक है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी, ये सर्वांगीण विकास की जब बात आती है भ्राता जी, अब ज़्यादातर यूथ अपने करियर पे ही फ़ोकस्ड होते हैं कि पहले अपना करियर बना लिया जाए, जिस भी फ़ील्ड में वो बनाना चाहते हैं। तो ये सब चीज़ें कहीं न कहीं थोड़ी-सी सेकेंडरी हो जाती हैं या नगण्य हो जाती हैं। इन सब चीज़ों को साथ में लेकर के वो कैसे आगे बढ़ें?
हाँ देखिए, सबको साथ लेकर चला जा सकता है।
जी।
हेल्थ अच्छी होगी तो पढ़ाई में भी वो बहुत अच्छे हो सकते हैं।
हुँ, हुँ। जी।
मान लो बीमार ही रहने लगे, उनको सर्दी जुकाम रहने लगी, उनको बुखार होने लगा, छोटी छोटी बातों पर हम ध्यान दें।
हुँ, हुँ। जी।
या आजकल जो एक बहुत बुरी बीमारी चल रही है, पेट खराब रहने लगा बच्चों का, तो उससे उनकी मेमोरी पावर पर, उनकी इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी पर बहुत बुरा असर पड़ता रहेगा।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ।
तो एक छोटी छोटी अवेयरनेस, एक जनरल Knowledge, हम ये नहीं कह रहे उन्हें डॉक्टर बन जाना चाहिए, पर अपनी हेल्थ को कैसे ठीक रखें, क्या खाएँ क्या ना खाएँ, पानी कितना पिएं, कब पिएं कब न पिएं, इसकी अवेयरनेस उनको होनी चाहिए।
जी। हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी।
रही बात Spirituality की, ये तो एक ऐसा सब्जेक्ट है, ये तो एक एजुकेशन है और उसी एजुकेशन के साथ इसको भी जोड़ दिया जाए, इसमें समय नहीं लगता, इसमें कोई अलग से टाइम देने की ज़रूरत नहीं होती।
हुँ, हुँ। जी। हुँ।
ये तो अपनी अवेयरनेस है, ये तो अपने मन के विचारों को शुद्ध रखने की बात है, अपने को एनर्जेटिक रखने की बात है।
हुँ। जी।
और तीसरी बात जो है, जो बहुत काम आती है मनुष्य के जीवन में, व्यवहार।
हुँ, हुँ। जी।
मनुष्य को रमणीक भी होना चाहिए तो कहीं गंभीर भी होना चाहिए, उसकी वाणी दूसरों को सुख देने वाली भी होनी चाहिए।
हुँ, हुँ।
जो व्यवहारिक लेवल है मनुष्य का, उसमें भी उसको ज़्यादा समय देने की ज़रूरत नहीं, छोटी-छोटी बातें जीवन में सीखते रहनी चाहिए।
जी, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये सब एक साथ आगे बढ़ सकता है।
बहुत सारे जो युवा हैं, बड़े लक्ष्यों को बनाने में कई बार हिचकते हैं। तो क्या कारण हो सकता है कि ज़्यादातर लोग लक्ष्य निर्धारण नहीं करते? एक मैं आपके सामने आंकड़ा रखना चाहूँगा कि पश्चिमी देशों में एक सर्वे किया गया, तो वहाँ ये पाया गया कि वो लोग अपने जीवन में सबसे ज़्यादा सफल रहे, जिन्होंने अपने लक्ष्य का निर्धारण किया था और लिखित में जिनके पास उनका लक्ष्य था। और उन्होंने ये पाया कि 3% लोग ही थे, एक उन्होंने एक गैदरिंग ली थी, कुछ लोगों को लिया था, उनमें से 3% लोगों के पास ही उनका लिखित लक्ष्य था और 10 साल बाद उन्होंने देखा कि यही 3% लोग समाज में, संसार में सफल हैं, बाकी के लोग सफल नहीं हैं। तो ये आंकड़े ये बताते हैं कि लक्ष्य इतना इंपॉर्टेंट है, फिर भी ज़्यादातर युवा अपने पास लक्ष्य का एक लिखित स्वरूप क्यों नहीं रखता या लक्ष्य बनाने में हिचकता क्यों है?
हाँ देखिए, जैसे मैं दो तीन फील्ड लूँ, आईएएस करना, आईपीएस करना, जो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है हमारे देश में।
जी। हुँ। जी।
दूसरा एक इंजीनियरिंग का फील्ड है बहुत अच्छा, एक मेडिकल का फील्ड है, एक सीए, कॉमर्स, अकाउंट्स, ये फील्ड हैं, बिजनेस का फील्ड है, एमबीए कई लोग करते हैं।
जी। हुँ, हुँ। जी।
अब कई लोगों के पास क्या है, उनका फ्रेंड सर्किल ऐसा होता है जो उन्हें कहता रहता है अरे तुम इंजीनियरिंग करोगे नौकरी तो मिलनी नहीं है, कहाँ से इतना मेहनत करोगे, इतना पैसा खर्च करोगे, छोड़ो इस फील्ड को।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
आईएएस, अरे लाखों कैंडिडेट बैठते हैं हर एग्जाम में, उनमें से थोड़े से दो सौ ढाई सौ का सिलेक्शन होगा, तुम्हारा कहाँ नंबर आने वाला है, क्यों टाइम वेस्ट कर रहे हो।
हुँ। जी। हुँ। हुँ, हुँ।
ऐसे ऐसे जो निगेटिव अप्रोच मनुष्य को, बच्चों को मिलती है, उससे कहीं ना कहीं बच्चे अपना लक्ष्य ठीक से निर्धारित करते नहीं हैं।
जी। हुँ, हुँ।
लेकिन हम ये, मैं उनको राय दूंगा कि बच्चे इस तरह सोचें कि इंजीनियरिंग कर रहे हैं बच्चे, बहुतों को तो सुंदर नौकरी मिल रही है, उनमें से मैं भी एक होऊंगा।
जी। हुँ। बिल्कुल। हुँ, हुँ।
मेडिकल कर रहे हैं, सफल हो रहे हैं, सफल डॉक्टर बन रहे हैं, मैं भी सफल डॉक्टर बनूंगा।
हुँ। जी। हुँ, हुँ।
आईएएस आईपीएस के लिए कैंडिडेट्स जा रहे हैं, मैं उस फील्ड में भी संपूर्ण सफलता को प्राप्त करूंगा।
हुँ। जी।
ठीक है, पैसा नहीं है, उसका भी इंतजाम कहीं ना कहीं से अवश्य हो जाएगा।
हुँ। बिल्कुल।
तो ऐसी दृढ़ता के साथ अगर वो चलेंगे तो निश्चित रूप से अपना लक्ष्य लिखेंगे, उसको निर्धारित करेंगे।
हुँ, हुँ। जी, एक बहुत सुंदर बात आपने कही है कि नेगेटिविटी ना आने दें, क्योंकि यदि ये है तो सफलता उनसे बहुत दूर चली जाएगी। भ्राता जी, आज बहुत अच्छी चर्चा रही है युवाओं के बारे में और उनके लक्ष्य के निर्धारण के बारे में। ये चर्चा हम आगे भी जारी रखेंगे। आज आपने जो सुंदर बातें हम सबके सामने रखी हैं युवाओं के सामने, उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अ, युवा मित्रों, आपने देखा कि जीवन में लक्ष्य कितना महत्वपूर्ण है, इंपॉर्टेंट है। जब तक लक्ष्य नहीं होगा हमारे जीवन में, तब तक सफलता का स्वाद हम नहीं चख सकेंगे, सफलता हमसे कोसों दूर रहेगी।
इसलिए आप ठान लें कि मैं अपने जीवन में एक लक्ष्य अवश्य निर्धारित करूँगा और उस लक्ष्य को पाने के लिए कठोर परिश्रम करूँगा। एक निश्चित रूप से अपने पास एक लक्ष्य बना करके उस लक्ष्य पे तेजी से मैं आगे बढ़ूँगा। तो आज आपने लक्ष्य के विषय में सुना है, इस सुंदर विषय को हम आगे भी जारी रखेंगे। आज के लिए इतना ही, इजाजत दीजिए, नमस्कार।
धैर्य और दृढ़ मनोबल से कर दे तू पल भर में मुश्किलें आसान। कथनी सम करनी के पावन जल से स्वर्ग बन जाएगा सारा ये जहान, सारा ये जहान। कहता है ये समाधान समाधान समाधान।